इफेक्ट में जाएंगे फिर कॉलर्स पे जाएंगे और कॉलर्स ग्रीडियन वाले इफेक्ट को सेलेक्ट कर लेंगे इरेजर टूल पे जाएंगे और पर्सन को सेलेक्ट करके इंवर्ट कर देंगे इससे हमारा बैग्राउंड सेलेक्ट हो जाएगा फिर दोनों कलर्स को ब्लैक कर लेंगे कलर वन और कलर टू दोनों को इसके हमारा बैक्रांड फुली ब्लैक हो जाएगा और जिस जगह पर जिस पार्ट पर सही से ब्लैक नहीं वह उसको कर लेंगे इस प्रकार फिर यफेक्ट पर जाके कॉलराईज systematically को स्लेक्ट करलेंगे आरे फिर स्टीकर पर जाके इन सारे प्रेफोन्स को ऐडे करेंगे क्रिश्ना वाले थोड़ा से नीची जाके खोजने पर आपको यह वाला png मिल जाएगा और इसको अपने सर पर एड़ कर लेंगे इस प्रकार से अज़ेस्ट कर लेंगे यहां पर देख सकते हैं फिर यहां से पास्ट्री को एड़ कर लेंगा और इसको भी अपने हाथ में सभी से लगा लेंगे कि लगेगा कि हम पास्ट्री पक्रे हुई यह कुछ पिंजी से जिसको भी एड़ कर लेंगे जिससे हमारा फोटो पूरा भरा भरा लगेगा कि सारा पिंजी कृष्णा नाम सर्च करने पर आपको मिल जाएगा अब कृष्ण जी के चंदन को एड़ कर लेना है इसको भी अपने सर पे बढ़िया से अड़ेस्ट कर लेना है कितना खुपसूरत दिख रहा है यह चंदन अब थोड़ा सा अधूरा लग रहा है अभी फाइनल टच देंगे देख लिजी किस प्रकार फिर से रोफ फोटो को इंसर्ट कर लेंगा और फुल इसको स्क्रीन पे कर लेंगे और इसको इनवर्ट करके सिर्फ आइस को आइस पे और लिप पे ही इसका इफेक्ट डालेंग जिससे ये कलर नेचरल हो जाएगा इस प्रकार झालेंगे और आइस कलर दो भालेंगे सिर्फ एसक्रीन पेसद्ट कर दो जाएगा जिससे ये इसका अएपार ये ये रिछ लिजी कि रहा जाएगा इसका थे बाईस्ट ये ये दूछिड़ाँचों दो जाता ड़ीक च रहागार ये पालेंगे पिलिद्ट कर लिएगाया झाल झाल